Hello students, good morning to all. मैं doctor Asha Singh, HOD of home science. मैं आज आपके लिए लाई हूँ कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि आपके TST, PST exams, higher education exams और पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम में बहुत हद तक हेल्पफुल साबित होंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। किसी भी समय का भोजन बनाते समय गृहिणी को प्रत्येक वर्ग में से अवश्य लेना चाहिए। इसके ऑप्शंस हैं, पहले पहला ऑप्शंस है कम से कम दो खाद्य पदार्थ, सेकंड ऑप्शन है तीन खाद्य पदार्थ, थर्ड ऑप्शन है एक खाद्य पदार्थ और चौथा ऑप्शन है सभी खाद्य पदार्थ। इसमें जितने आपके जो हमारे बेसिक फूड ग्रुप्स हैं उनमें से पूछा है कि कितने हर ग्रुप से, हर जो फूड ग्रुप है उनमें से सारे फूड ग्रुप में से हम कितने खाद्य पदार्थ को शामिल करें। तो इसका राइट ऑप्शन है तीसरा, एक खाद्य पदार्थ। ओके, आगे बढ़ते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। आपका सेकंड क्वेश्चन है, सर्वप्रथम निम्नलिखित में किनके द्वारा पांच खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है? ठीक है, पहला ऑप्शन है कैरोलिन हंट। इसमें मिस टाइपिंग हो गया है, क्लोरिन लिख दिया है, आप इसको कैरोलिन पढ़ोगे, कैरोलिन। ओके, कैरोलिन हंट के द्वारा, मार्कोनी के द्वारा, ग्राहम बेल, यहाँ पे भी मिस टाइपिंग हो गया है, आप इसको ध्यान देना, ये ग्राहम बेल है। ओके, और चौथा ऑप्शन है कोई भी नहीं। तो जो फाइव फूड ग्रुप है आपका वो कैरोलिन हंट के द्वारा अनुशंसा की गई है, तो वो आपका राइट ऑप्शन जो है वो पहला है कैरोलिन हंट। ओके, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इलेवन फूड ग्रुप्स, ग्यारह खाद्य वर्ग की अनुशंसा किसके द्वारा की गई है? पहला ऑप्शन है एस स्वामीनाथन द्वारा, सेकंड ऑप्शन है हर गोविंद खुराना द्वारा, थर्ड ऑप्शन है रामचंद्रन द्वारा, फोर्थ ऑप्शन है या इनमें से किसी के द्वारा भी नहीं। ओके, तो इसका राइट ऑप्शन है एस स्वामीनाथन के द्वारा ग्यारह खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है। मतलब एस स्वामीनाथन ने इलेवन फूड ग्रुप्स को बताया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
आपका अगला क्वेश्चन है, शरीर की वृद्धि करने वाले पदार्थ होते हैं, ठीक है? कौन कौन से जो आपके न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपकी बॉडी को ग्रोथ करने में हेल्पफुल होते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है वसा, सेकंड ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, थर्ड ऑप्शन है प्रोटीन और फोर्थ ऑप्शन है कैल्शियम, ठीक है? तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? प्रोटीन। प्रोटीन क्या करता है? ये बॉडी, ये जो टूटी फूटी कोशिकाएं होती हैं उनकी मरम्मत करता है और नई कोशिकाओं का निर्माण भी करता है। ओके, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, उष्मा और शक्ति उत्पादन पोषक तत्व है, ठीक है? इसमें ऑप्शंस हैं, पहला है वसा, दूसरा है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा है प्रोटीन और चौथा है उपयुक्त सभी, ठीक है? स्टूडेंट्स यहाँ पे पूछा है उष्मा और शक्ति उत्पादन पोषक तत्व, तो यहाँ पे वसा भी आपका, वसा सबसे ज़्यादा जो कि है वो कैलोरी देता है, कार्बोहाइड्रेट भी देता है और प्रोटीन भी देता है। तो अगर उष्मा और शक्ति उत्पादन पोषक तत्व पूछा है तो इनमें से राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी। लेकिन अगर यहीं पे क्वेश्चन पूछता कि सबसे ज़्यादा उष्मा और शक्ति किस पोषक तत्व से हमें मिलता है, उस जगह पे तब आपका राइट ऑप्शन क्या होता? वसा होता, फैट होता, ठीक है? क्योंकि एक ग्राम वसा से 9.1 कैलोरी ऊर्जा हमें, उष्मा हमें मिलती है, ठीक है? लेकिन सबसे ज़्यादा पूछा नहीं है, बस पूछा है उष्मा और शक्ति उत्पादन पोषक तत्व है, तो ये इसका राइट ऑप्शन क्या है? उपयुक्त सभी, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आयोडीन के प्राणी साधन है, आयोडीन के कौन कौन से जो आपके ऑप्शन दिए हैं इसमें प्राणी साधन कौन कौन से हैं? सामुद्रिक मछलियाँ, दाल, अंडा, चीनी। तो इसका राइट ऑप्शन है सामुद्रिक मछलियाँ आयोडीन के प्राणी साधन के उत्तम सोर्सेज हैं, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। शरीर की आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाले पदार्थ होते हैं, कौन कौन से, कौन से वो पदार्थ होते हैं जो शरीर की आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, ठीक है? इसका राइट ऑप्शन है विटामिन्स। विटामिन्स जो है वो शरीर की आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा तथा आयोडीन है। इसमें ऑप्शंस आपके हैं, रक्त को समृद्ध करते हैं, हड्डियों को बनाते हैं, रक्त को समृद्ध करते हैं तथा हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, ठीक है? और फोर्थ ऑप्शन है कुछ भी नहीं करते हैं। तो आपका यहाँ पे राइट ऑप्शन है तीसरा, रक्त को समृद्ध करते हैं तथा हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फूल गोभी से प्राप्त होता है कौन? इसमें जितने ऑप्शन दिए हैं विटामिन्स का, कौन सा वो विटामिन है जो कि फूल गोभी से प्राप्त होता है? Vitamin A, vitamin K, vitamin B और विटामिन ई। तो इसका राइट ऑप्शन है विटामिन के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मिर्च मसाले किस खाद्य वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ठीक है, ग्यारह खाद्य वर्ग के अंतर्गत, सात खाद्य वर्ग, पांच खाद्य वर्ग या चार खाद्य वर्ग। तो मिर्च मसाले आपके इलेवन फूड ग्रुप के अंतर्गत आते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? पहला होगा eleven food group. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। मूलतः कितनी खाद्य वर्ग योजनाओं का निर्माण किया गया था? ठीक है, मूलतः कितनी खाद्य वर्ग योजनाओं का निर्माण किया गया था? इसके ऑप्शंस हैं पहला चार, पाँच, सात और ग्यारह। तो इसका राइट ऑप्शन है चार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पकाने के माध्यम की दृष्टि से भोजन पकाने की विधि को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? ठीक है, इसके जो ऑप्शंस हैं वो पहला ऑप्शन है जल द्वारा, वाष्प द्वारा, चिकनाई द्वारा और वायु द्वारा। ये पहले ऑप्शन में है। सेकंड ऑप्शन है जल द्वारा, वाष्प द्वारा, चिकनाई द्वारा। थर्ड ऑप्शन है जल द्वारा तथा वायु द्वारा और फोर्थ ऑप्शन है वायु द्वारा, चिकनाई द्वारा और वाष्प द्वारा। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या है? पहला जल द्वारा, वाष्प द्वारा, चिकनाई द्वारा और वायु द्वारा। इन चार आ, ये चार जो है ये भोजन पकाने की विधियां हैं। ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या है? ए है। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जल द्वारा पकाने की विधि को किस भागों में बांटा गया है? जितने हमारे भोजन पकाने के माध्यम हैं उन सबकी भी अलग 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 कैटेगरी है, अलग अलग उसको भागों में बांटा गया है। तो जब हम पानी के द्वारा भोजन पकाते हैं तो उसको कितने, वो कितने टाइप्स के हैं, तो वो आपको इसमें से ऑप्शन में से बताना है। पहला ऑप्शन है उबालना, धीरे धीरे उबालना या धीमी आग पर पकाना। सेकंड ऑप्शन है उबालना और धीरे धीरे उबालना। थर्ड ऑप्शन है उबालना और धीमी आग पर पकाना। और अगला ऑप्शन है कोई भी नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो है पहला, उबालना, धीरे धीरे उबालना और धीमी आग पर पकाना। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रेशर कुकर में भोजन बनाना सर्वोत्तम उदाहरण है। ठीक है, आपके ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। पहला ऑप्शन है वाष्प द्वारा पकाने की प्रत्यक्ष विधि, सेकंड ऑप्शन है वाष्प द्वारा पकाने की अप्रत्यक्ष विधि, तीसरा ऑप्शन है जल द्वारा पकाने की विधि, चौथा ऑप्शन है जल द्वारा उबालने की विधि। प्रेशर कुकर में जब भोजन बनाया जाता है तो वो वाष्प द्वारा पकाने की अप्रत्यक्ष विधि होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मांस तथा कठोर वस्तुएं पकाई जाती हैं। ऑप्शंस है उबालकर, धीरे धीरे उबालकर, धीमी आग पर रखकर या कोई भी विधि नहीं। ठीक है, तो इसको कैसे पकाते हैं? इसको हम धीमी आग पर रख करके, चूँकि हार्ड होता है, मांस भी हार्ड होता है, अगर हम उसको तेज आग आग पे पकाएंगे तो वो ऊपर से तो पक जाएगा लेकिन वो अंदर से क्या रहेगा, कच्चा रहेगा। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन है धीमी आग पर रखकर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भोज्य पदार्थों को पकाने में वायु का प्रयोग नहीं किया जाता है। किस मेथड में भोज्य पदार्थ को जब पकाया जाता है तो उसमें वायु का प्रयोग नहीं होता है? पहला आपका ऑप्शन है भूजने में, दूसरा है सेकने में, तीसरा है भट्टी में और चौथा है उबालने में। ठीक है, भूजने में, सेकने में, भट्टी में, इन तीनों में वायु का प्रयोग होता है, लेकिन उबालने में किसका प्रयोग होता है? वायु का प्रयोग नहीं होता है। किसका प्रयोग होता है? जल का प्रयोग होता है। ये जल द्वारा उबाल पकाने का मेथड में आता है ना, उबालना, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो गया? उबालने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भूजने तथा सेकने का प्रयोग किस विधि में किया जाता है? अभी इसका आंसर मैंने ऊपर बताया है, किसमें? वायु द्वारा। इसका ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। पहला है जल द्वारा पकाने की विधि में, वाष्प द्वारा पकाने की विधि में, चिकनाई द्वारा पकाने की विधि में और लास्ट ऑप्शन है वायु द्वारा पकाने की विधि में। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? अभी ऊपर बताया, वायु द्वारा पकाने की विधि में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तवे पर चपाती सेकी जाती है।
इसके ऑप्शंस है वायु द्वारा भूज कर, वायु द्वारा सेक कर, वायु द्वारा तंदूर में पकाकर या किसी भी तरह से नहीं। राइट ऑप्शन क्या होगा? वायु द्वारा सेक कर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सेकंड, वायु द्वारा सेक कर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डबल रोटी जो ब्रेड होता है वो बनाई जाती है। ऑप्शंस है देशी देशी तंदूर में, भट्टी उष्मक में, उबाल कर या सेक कर। तो ब्रेड जो बनाया जाता है वो भट्टी उष्मक में। ठीक है, तो उसका राइट ऑप्शन क्या होगा? सेकंड होगा भट्टी उष्मक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तलने की गहरी विधि द्वारा बनाई जाती है। तलने की गहरी विधि, इसके ऑप्शंस है चीले, चीला, समोसे, दाल, डोसा। ठीक है, तो तलने की गहरी विधि द्वारा क्या बनाया जाता है? इसका राइट ऑप्शन होगा, सब जानते हैं क्या होगा, समोसे जो होंगे ये तलने की गहरी विधि द्वारा होती है। बाकी आपका चीला और डोसा जो है वो तलने की उथली विधि से है, और दाल ऑलरेडी जानते हो आप कि ये पानी में उबाल कर बनाया जाता है। ये किसके द्वारा बनता है? वाष्प के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उबाल कर पकाई जाती है। आपके स्क्रीन पे आपके ऑप्शन दिख रहे हैं, दाल, पूड़ी, समोसे और लास्ट ऑप्शन है कचौड़ी। तो दाल ही इसका राइट आंसर आंसर है, आप सभी जानते हो, क्योंकि पूड़ी, समोसे, कचौड़ी ये सब तो चिकनाई के द्वारा बनाई जाती है और तलने की क्या होती है, गहरी विधि होती है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? दाल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। खाद्य संरक्षण का तरीका कौन सा नहीं है? आपके ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे है। पहला है प्रशीतन, दूसरा है खमीरीकरण, तीसरा है निर्जलीकरण और चौथा है ऑक्सीकरण। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? प्रशीतन, खमीरीकरण, निर्जलीकरण, ये तीनों क्या है? ये खाद्य संरक्षण का तरीका है। कौन बचता है? ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण खाद्य संरक्षण का तरीका नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आधुनिक समय में साग भाजी, मांस मछली, अंडा, दूध आदि में संरक्षणता गुण बढ़ाया जाता है। किसके द्वारा संरक्षणता गुण बढ़ाया जाता है? इसके ऑप्शंस है हिमीभूतिकरण के द्वारा, खमीरीकरण के द्वारा, निर्जलीकरण के द्वारा या किसी भी विधि के द्वारा नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन है निर्जलीकरण के द्वारा। उसमें से पानी को, पानी का अंश जो है उसको निकाल करके तब उसका संरक्षण किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। सामान्यतः जो क्वेश्चन आपका है वो है, सामान्यतः फलों को डिब्बे की बंदी की जाती है। सॉरी थोड़ा सा टाइपिंग गलत हो गया है। सामान्यतः फलों को डिब, फलों की डिब्बा बंदी की जाती है, ठीक है? कैसे डिब्बा बंदी की जाती है? जो हम जो हमारे कैंड फ़ूड होते हैं, जो हम जूस पीते हैं, जो डिब्बे में जूस आता है, उसको कैसे पैक किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है शक्कर के शरबत में, नमक के घोल में, अम्ल में या किसी में भी नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन है शक्कर के शरबत में, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन भी है। सील करने के बाद विसंक्रमण प्रक्रिया को समाप्त करने के लिए डिब्बों को डाल दिया जाता है। सील करने के बाद हम डिब्बों को विसंक्रमित करते हैं तो क्या करते हैं कि डिब्बे जो हैं वो विसंक्रमित हो जाते हैं। तो ऑप्शंस आपके हैं ठंडे जल में, गर्म जल में, अम्ल में या गर्म नमक के घोल में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा गर्म जल में, ठीक है। ऐसे ही मैं छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपके लिए एमसीक्यू क्वेश्चंस बना के लाऊंगी, कुछ पढ़ाने का भी लाऊंगी, जो कि शॉर्ट वीडियो रहेगा, जिसको पढ़ने में आप बोरिंग भी महसूस नहीं करोगे और आपकी धीरे-धीरे आपकी T H D, P H D, P H D entrance या हायर एजुकेशन के एग्ज़ाम्स के तैयारियां जो हैं वो होती रहेंगी। Thank you very much.